गॉसिप के मामले में टीवी स्टार्स भी बॉलिवूड स्टार से कम नहीं चाहे उसमें उनकी अफेर, रिलेशन्शिप या फिर ट्रांस्फोर्मेशन की बात क्यू ना हो ऐसे इस स्टार्स में से एक हैं छोटे परजे की अभिनेतरी शमा सिकंदर शमा सिकंदर एक साधारन सी नजर आने वाली एक्ट्रस ने उस समय इंडस्ट्री में धमाका कर दिया जब उन्होंने सर्जरी की मदद से खुद को पूरा का पूरा बदल दिया उसकी बात तो मोहतर्मा ने अपनी कई तस्वीरे सोशल मीडिया अकाउंट पर शेयर की जिसमें काफी सारी बोल्ड फोटोज भी रही शमा की खुबसूरतिक का क्रेडिट अगर सर्जरी को दिया जाए तो गलत नहीं होगा हालाकि वो इस बात से साफ इंकार कर चुकी है और अपने लुक में आये बदलाव का क्रेडिट मेक अप, फिटनेस शेडियूल, जिमिंग वर डाइट प्लान को देती है मगर आप खुद ही सोशल मीडिया पर शमा की पहली और अपकी तस्वीरों को देख अंदाजा लगा सकते हैं कि उनकी स्किन पहले से ज़्यादा फेरी हो गई है साथ ही उनके नैन नक्ष में भी काफी अंतर आ चुका है शमा का ये चेंज सक्सेस्फुल भी रहा वैसे शमा कोई पहली एक्टरस नहीं जिनोंने खुबसूरती बढ़ाने के लिए प्लास्टिक सर्जरी का सहारा दिया हो सर्जरी की बदावलत मौनी रॉय का भिलुक एकदम बदल गया वहीं बिदाई और बिग बॉस की एक्स कंटेस्टन एक्टरस सारा खान उतरन फेम तपस्टा के किरिदार से घर घर मशूर हुई रश्मी देसाई ड्रामा कुईन राकिसावन की पहले और अपकी तस्वीरे अच्छा खासत सबूत है संभावना सेट ने ब्रेस्ट इंप्लांट, रागनी नंदवानी ने लिप सरजरी, वह मौली गांगुली ने होट और गालो की सरजरी करवाई इन लिस्ट में बॉलिवूट की भी लगबग सारी हसीनाई शामिल है शिल्पा से लेकर प्रियंका तक सबने खूबसूरती के लिए सरजरी का सहारा लिया तो चलिया आज हम आपको शमा के करियर के बारे में बताते हैं शमा ने अपने करियर की शुरुआत एक्टर फरदीन खान के साथ फिल्म प्रेम अगन से की थी जब उनकी एक्टिंग कमाल नहीं दिखा पाई तो उन्होंने छोटे परदी की तरफ रुख कर लिया उसके बाद वो कई म्यूजिक वीडियोज में नदर आई शमा ने ये मेरी लाइफ है सेवन और बालवीर उनके जैसे कई टीवी सीरियल में काम किया बलवीर में उन्होंने भयंकर परी का किरदार निभाया जिससे वो काफी फेमस हुई इसके अलावा शमा ने कुछ रियालिटी शोज और टीवी प्रोग्राम भी होस्ट किये हैं फिल्मे और छोटे परदे के बाद उन्होंने वेब सीरीज की और रुख किया और जिसमें उन्होंने काफी बोल्ड किरदार निभाय फिर वेब सीरीज में काम कर शमा सिकंदर ने बोल्ड एक्ट्रेस की तौर पर अपनी अलग पहचान बना ली हालाकि यहां तक पहुँचने का उनका सफार आसान नहीं था उन्होंने एक इंटर्वियू में किस्सा शेयर करते हुए बताया था मैं अभी करियर की शुरुआत के लिए बड़े सपने संजो कर मुंबई आई थी और उस वक्त मेरी उमर 14 साल की थी मगर एक डारेक्टर ने मेरी जांग पर अपना हाथ रखने की कोशिश की मगर मैं उसकी इरादे को भाप गई थी और खुद को संभालते हुए कहा नहीं इसके बाद डारेक्टर ने उन्हें कहा तुम्हें क्या लगता है तुम यहां स्टार बन जाओगी कोई तुम्हें नहीं छोड़ेगा डारेक्टर ही नहीं एक्टर और प्रोड्यूसर भी तुम्हें प्रतारित करेंगे इन चीजों के बगएर तुम करियर ही नहीं बना पाओगी बता दे कि शमा बाइपोलर डिसॉडर एक तरह की मानसिक बिमारी का शिकार भी रह चुकी है जिसके बारे में उन्होंने खुद बताया था इसी बिमारी की चलते उन्होंने अपनी जान भी लेने की कोशिश की थी रिपोर्ट्स के अनुसार एक रात तो उन्होंने अपनी पूरी फैमली को डरा दिया था मगर अब शमा बिल्कुल फिट है और रोजाना एक्सरसाइस करती है बात अगर उनके लव लाइफ की करे तो शमा सिकंदर ने जन्वरी 2016 में जेम्स मिली रॉन नाम की शक्स से सगाई की थी सगाई की कुछ फोटो उन्होंने सोशल मीडिया पर शेयर किये थे सगाई से पहले भी काफी समय से गुम नाम थी लेकिन उन्होंने सगाई की तस्वीरे शेयर कर सभी को चौका दिया था क्योंकि लोग न सिर्फ उनके मंगेतर को बलकि शमा के बिल्कुल बदल चुके लुक को भी देख हैरान हुए शमा का कहना है कि वो मंगेतर जेम्स के साथ काफी खुश है और उन्हें जब भी मौका मिलेगा तो शादी भी कर लेंगे तो ये रही शमा सिकंदर की लाइफ स्टोरी अपने फेवरिट स्टार के दिल्चस्प लाइफ स्टोरी जानने के लिए कॉमेंट बॉक्स में जरूर विचार सांजा करें